नमस्कार अपना उत्राखन देखने आप सभी आपके साथ मैं हूँ जीनत सद्धी की शुरुआत खबरों की करेंगे उत्राखन वधान सभाचुनाव के लिए कॉंग्रस ने अपने उमीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दिया इसमें 53 उमीदवारों के नाम शामीले वहीं 17 सीटों पर प्रत्याशों के नामों का अभी भी एलान नहीं किया गया है बात करें प्रितम सिंग चकराता से कॉंग्रस प्रत्याशी होंगे गणेश गोधियाल शिरनगर से उमीदवार होंगे खटीमा में सीम धामी के खलाफ भूवन कापडी मैदान में होंगे इंद्रा हिरदेश के बेटे सुमित को हल्दवाने से टिकेट दिया गया है यश्पाल आरेकु बाजपूर से और उनके बेटे संजीव आरेकु नैनिताल से टिकेट मिला है पहली लिस्ट में हरीश रावत और हालही में बीज़पी छोड़कर कॉंग्रिस में आये हरक सिंग रावत या उनकी बहु का नाम शामल नहीं है पहली लिस्ट में रामनगर सल्ट लैंस टाउन और डोईबाला सीत्वर उमीदवार की नाम का एलान नहीं हुआ है तो प्रितम सिंग चकराता से गनेश गोधियाल शीनगर से भूवन चंद कापडी खटीमा से यशपाल आरे बाजपूर से यरिजॉव सीट है प्रदीप पाल डीडी हाथ से सुमित हिर्देश इंडरा हिर्देश के जो बेटे हैं हल्दुवानी से करन महरा रानी खेट से संजीव आर्या यशपाल आरे की बेटे ने निताल से गोधावरी थपली मसूरी से रणवीर सिंग चौहान रानी पूर से ममता राकेश जो है भगवान पूर से शैलेंदुर सिंग रावत यमकेशवर से नवलकिशोर पॉड़ी से मयूख माहर तुथारागड से खजान चंद्र गुड़ू गंगोली हार्ट से रंजीत दास जो है वो बागेशवर से रिजर्व सीट है ये मालचन पुरोला दीपक बिजलवान यमनोत्री से प्रत्याशी बनाए गए है दिपांकर हमारे साथ हमारे सहीयोगी जुड़े हुए है दिपांकर लिस्ट आ चुकी है और लिस्ट से कॉंग्रेस की जो स्ट्राटेजी है वो भी काफी हद तक समझ में आती है इस पर जरूर बात करेंगे कि जिन्हें नहीं मिली है और जिनके नाम नहीं है उसका क्या संदेश जा रहा है फिलाल लेकिन जो अभी लिस्ट आई है उस पर क्या चर्चा हो रही है वहाँ जमीन पर बिल्कुल अभी जो बीजेपी का खास तरब से रेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है कि बीजेपी कैसे देखती है इन सभी पर यानि बीजेपी का यह कहना है कि कॉज..? लड ला ही था चिरन माहिरा टिकेट मिलना ही था Congress ने अपने सेटिंग विधायको को टिकेट और दिय है दूसरी एहम बात यह कि इंद्रा घृदेश जो तकीम को निधन हुआ तो उपर से अगर आप दूसरी और देखेंगे तो हिरा सिंग बिष्ट जो पूरू मंतरी रह चुके हैं उन्हें रायपूर से उम्मिद्वार बनाया गया उमेश शर्मा काउ के खिलाफ वो इलेक्शन लड़ेंगे इसके अलावा मादबर सिंग कंडारी का जिक्र आ रहा था बड़े कई उम्मिद्वार वो ही हैं तो क्या 11 से आगे बाद बढ़ेगी कॉंग्रिस की कॉंग्रिस को सबसे बड़ा चैलेंज है 36 के टार्गेट को अचीव करना 36 के बहुमत के आंखडे को अचीव करना और उस चैलेंज को देखते हुए कॉंग्रिस जो 53 सिटे अनौंस क हुआ है पार्टी में गुटबाजी और नाराजगी कितनी रहेगी तो कॉंग्रेस की पहली लिस्ट में पूर मुख्यमंत्री हरीश रावत और हाल में बीजेपी छोड़कर कॉंग्रिस में आये हरक्सिंग रावत और उनकी बहु के नाम शामिल नहीं है हरीश रावत पूर नेतरत में चुनाव लड़ा जाएगा चीक है सीम फेस अनाउंस नहीं किया है प्रेशर पूरिक्स थी हरक्सिंग रावत पहले चर्चा हुई कि आएंगे नहीं आएंगे लेकिन फाइनली आ गए हैं अब अनुकृती रावत सवाल यह कि पार्टी यह कहती है कि हम एक के दो लोगों को टिकेट मिलेगा कलजारी कॉंग्रेस की पहले लिस्ट कई बड़े चेहरों को टिकेट दिया गया है इसमें कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गडेश गोदियार शीनगर से चुनाव लड़ेंगे नेता विपक्ष पृतम सिंग का भी हम जिक्र करेंगे देखें चकराता से चुनाव लड़ेंगे अभी जैसे दिपांकर जिस बात का जिक्र करेते बुवन चंद काप्री निता कॉंग्रेस खटीमा से मुख्यमांत्री जो हैं उनके खलाफ पुषकर सिंग धामी के खलाफ मैदान में उतरे हैं तो ये भी नाम लगभग तैम आना जा रहा था करन महरा नेता कॉंग्रेस के रानी खेट से तो ये वो नाम है जो लगभग तै थे उनहीं टिकेट मिला है संजीव आरे नेता कॉंग्रेस से नैनिताल से जो है इन्हें टिकेट मिलता है और गणेश गोधियाल प्रदेश अद्यक्षिनगर से आप इन्हें जान जब बड़े चेहरे आमने सामने होते हैं तो अविस है कि भई ये होट सीट हो जाती है जिस पर सबसे जादा नजर रहती है मदन कौशिक सत्पाल ब्रहमचारी हरिद्वार यानि कि ये आमने सामने है और चुनाव बड़ा दिल्चस्प रहेगा उसके बाद उमेश शर्मा काओ की बाद करें हीरा सिंग बिष्ट ये आमने सामने चुनावी मैदान में उसके बाद अब सवाल ये कि जिन्हीं नहीं उतारा गया है उनके नाम कब शामिल होंगे डिपांकर हिमारे साथ जुड़े हुए हैं डिपांकर अब हरिश रावत की हम उसके बाद मैं फिर आऊंगी हरक सिंग रावत पर हरीश रावत इस बार तो लिस्ट में नाम नहीं है हाला कि उनकी नाराजगी और दबाव पॉलिटिक्स हमने पिछले दिनों सब देखी उनका अंदाजे बयान ये बार-बार इशारा करता है कि वो चाहते तो है कि उनके नाम का एलान हो जाए अब उनको लेके क्या स्ट्राटेजी पार्टी के अंदर बने हुई है क्या चर्चा है वहाँ ग्राउंड पर जीरत इस सवाल का जवाब मैं दूँ उससे पहले एक रियक्शन हम बहुत जल्दी से बीचेपी के प्रदेश अधिक्ष मदन कौशिक का लेंगे कॉंग्रेस ने 53 सीटे अनाउंस कर दी कई बड़े रेता है लेकिन हरक सिंगरावत और हरी शावत अभी भी अनाउंस नहीं हुए आप पर इस लिस्ट को कैसे देखते हैं बहुत बड़ा घमासान है अभी भी कई बड़े नेताओं के टिकट नहीं किलियर हो पाए इसका जगड़ा चलते-चलते हां तक आया इतने जगड़े के बाद भी तरेपन कर पाए तुम वह समझता हूं कि कॉंग्रेस का जो पूरा सोचल मेडिया उठा कर देखिए भेंकर उनके अंदर जो गुटबाजी है गुरुबाजी है जो पिछले पास साल से चले वही आप है वही गुटबाजी है अब है ठाकूर एसी महीला मौमडन इस सारी समीड़ों पर आप देख रहें कि आप कहां काउंटर कर रहें एसी उनसे ज्याद दी भराह्मन हमने ज्याद द है ठाकूर हमने ज्याद दिये है हमने सर वनसे चाहिया है आप Halach पूछ लीजिए एक सवार पर्टी को हुआ है अभी तक अनौस नहीं किया उन्होंने आपके लिए उन्होंने पत्ते बहुत बांद बंद करके रखने हुए वह उनके लिए बंद है हमारे लिए वह तो वह जाने हमने तो अपन किया है जहां उतारेंगे रख सिंग रावाद क सब्सक्राइब को सिट पर ऐसा नहीं है उनमें आपस में बड़ा भेंकरतम स्थिदि खराव है पूछे चर्चा है कि सबसे बड़ी चर्चा चल रही है कि तिरवेंद सिंग रावत को डोई वाला से उन्होंने मना कर दिया एलेक्शन लड़ने से तो वहां हरक सिंग और मु कि यह साबित करने की कोशिश करेंगे कि हमने बीजेपी बड़े नेता को हराया आप ऐसा क्यों बोलना है वो सत्पाल महराजी हमारे इतने बड़े नेता है कोई लड़ लीजिए सत्पाल महराजी बंपार एक डम जबर्दस तरीके से एक डम रिकोर्ड बनाएंगे जरूर दिखा रहे हैं लेकिन अभी जब मैदान पर मुकाब्ला होगा वो बहुत दिर्चस्थ होने वाला है छेक और चोटा सवाल धिपांकर अम बात करी रहे हैं पार्टी ने एक परिवार के दो लोगों को टिकेट दिया आरे परिवार, यानि कि संभावना है कि रावत परिवार, हरक सिंग रावत का परिवार और जो बहु उन्हें टिकेट मिल सकती है, यह जो 17 सीटे हैं, इस पर स्ट्राटेजी थोड़ी और स्ट्रॉंग बनाने की संजीब आरे कि अपनी आइडेंटिटी थी, क्योंकि वो विधायक है और एक सीट पर MLA है, तो उनको टिकेट मिलना तै था, लेकिन अनुकृती रावत को अगर आप देखेंगा, हरक सिंग रावत की बहु को, तो उनकी बहु अभी पार्टी उन्होंने जॉइन की है, अभ हरक सिंग रावत के केस में हो, चाहिए हरी शावत के केस में हो, और अब सबसे ज़्यादा नजरें जिस पर टिकी है, वो सिर्फ हरी शावत और हरक सिंग रावत की सीटों पर टिकी है, जीनत। अभी जिक्र दिपांकर ने भी किया भी, बकाईदा सवाल किया उन्होंने मदन गोशिक से उस पारे में, तो ये एक इंजिनिरिंग जो कही जाती एलेक्शन में, वो कॉंग्रेस की हम आपको बता रहे हैं। इन सीटों में अभी हरीश रावत, हरक सिंग रावत, अनुकृती रावत, रणजीत रावत जैसे नेता शामिल हैं, जिनके नामों की चर्चा है। अब सवाल की पार्टी क्या इन्हें टिकट देती है या कोई और स्ट्राटीजी है। तो 17 सीटों का समय करन क्या होगा, नाम क्या होंगे, ये महवत पूर्ण सवाल, क्योंकि टिकटों के जो प्रत्याशी घोशित होते हैं, उन सीटों के, उसके बाद किसी भी पार्टी की स्ट्राटीजी समझ आते हैं। मेरे हाथ में एक काम है, जो मुझे पार्टी ने सौपा है, कहा है कि तुम कंपेइन को लीट करो, चुनाओ, तुमारे नेतों तुम लड़ा जाएगा, मैं वो काम कर रहा हूं। तो मैं एक बार में एक ही काम में फोकस करता हूं, अब कौन मुख्यमंत्री होगा, मेरा काम है बहुमत जुटे और बहुमत जुट जुट जाएगा, तो जो हमारी टाइम टेस्टेड ट्रेडिशन है, कि हम कॉंग्रेस अधिक्षा से प्रात्ता करते हैं, कि हमारे नेता को नामजद कर दीजिए, वो मारा निता नामजद कर देंगी. यह सब बात है करते हैं, तो यह सारी चीज़ें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं, जो उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद इसकी सुरवात हुई हो. मैं बहुत बहुत धन्यबाद दूँगा पाल्टी का, जिनोंने मुझे पर विश्वास किया, भरोसा दिलाना चाहता हूँ, कि जिस परकार, पाल्टी ने मुझे पर भरोसा किया है, इसी परकार, इसी देव तुली जनता, जो हमारे लुआगार बिदान सभा की है, समकोर्ण लोगों ने बिल्कुल मन बना लिया, कि इस बार बहुत हो गया, दो बार मानी बिदाग जी को देख लिया, इस बार कुसाल सुने दिकारी को एक बेटे और बाही के रूप में, जनसेवक के रूप में आशिरवाद दे रहे हैं। उधर 26 जनवरी को राजपत पर उत्राखन की जो जहाकी निकलेगी, उसको हम आपको दिखाते हैं। जहाकी में उत्राखन के बदरी केदार और हेमकुन साहब की तस्वीर के साथ ही विकास के कामों पर फोकस किया गया है। जहाकी में दोबरा चांटिपूल को भी दिखाया गया है जो कि इंजिनरिंग का एक नायाप नमूना है। देव भूमी की बावन धर्ती तुझको शत्षत मेरा प्रणाओ। मागा ति लहर मीठे स्वर कहें जिम परवतों के बीच में बदरी केदार स्वेम रहे। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं कहीं में जाएगा।